हेलो फ्रेंट्स लाव टिप्स यूटूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत हैं दोस्तो आज का वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इंपोर्टन्ट है जो लोग अपने बॉइफ्रेंड को प्यारे प्यारे नाम से बुलाना चाते हैं दोस्तो आज का वीडियो स्पेसेली लड़कियों के लिए या तो फिर उन गल्फ्रेंट्स के लिए जो अपने बॉइफ्रेंड को अच्छे अच्छे नामों से बुलाना चाहते हैं दोस्तो मैंने दस क्यूट नेम अफ जीएफ ऐसा वीडियो डाला था उसमें आपने डेर सारा प्यार दिया और उसमें डेर सारी कॉमेंट भी आए कि बॉइफ्रेंड को किस नाम से बुलाया जाए तो मैंने सोचा कि इस पर भी एक वीडियो बना चाहिए इसलिए दोस्तो आज का वीडियो स्पेशली मैंने डिमांडिंग है इसलिए बनाया है दस क्यूट नेम ऑफ बी एफ दोस्तो हर कोई अपने बॉइफ्रेंड को प्यारी प्यारे अच्छे अच्छे नामों से बुलाना चाहता है या तो फिर दोस्तो हर संबंद में यह एक ह आते हैं जिससे एक स्पेशल फिलिंग आती है और अच्छा प्यार और प्यार बढ़ना इसमें चांसे ज्यादा हो जाते हैं क्योंकि दोस्तो आप जब प्यारे नाम से बुलाते हैं तब सामने वाले को लगता है कि यह उसके लिए ही नाम बना है मतलब कि अपनी गल्फ्रे के दस नाम देख लेते हैं तो जो मैंने दसवे नमबर पर रखा है वो नाम है आसिक दोस्तो यह नाम स्पेशल फॉल लवस है अगर आप लव बढ़ से और बहुत ही प्यार में पागल रहते हैं तो सामने वाले को आप आसिक कह सकते हैं दोस्तो इससे बाइफ्रेंड को एक specially lover वाली feeling आती है जो कि एक प्यार वाली feeling हो सकती है दोस्तों 9 नमबर पर मैंने जो रखा है वो है my love दोस्तों my love का मतलब ही यह है कि मेरा प्यार दोस्तों आपने कई बार घरों में या तो फिर कई जगह पर देखा होगा कि अगर कोई चीज को आप ऐसे करके बोलाते हैं जैसे कि मेरा यह, मेरा वो जैसे कि एक मा एक बच्चे को बोलाते है कि मेरा बच्चा तो दोस्तो इसमें कोई special feeling आती है तो दोस्तो अपने boyfriend को my love कहने से उसको लगता है कि अच्छा आपने hug जता है कि मेरा प्यार दोस्तो यह प्यार के लिए ये cute name ये nickname बहुत ही अच्छा है आथ्वे नम्बर पर मैंने रखा है digger यानि कि मेरे Prya दोस्तो जैसे मेरा प्यार वैसे ही मेरे Prya मतलब कि सब लोगों में मेरे Prya है आप दोस्तो यह नाम बहुत ही cute लगता है यह नाम बोलने से सामने वाले को भी बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तो साथवे नंबर पे मैंने रखा है स्वीट हाट स्वीट प्लस हाट दोस्तो इसका मतलब आप सब जानते ही है स्वीट हाट का मतलब ही है परियतम दोस्तों ऐसे नामों से क्या होता है कि सामने वाले को कुछ ऐसा लगता है कि मुझे प्यार से कोई बुला रहा है और ऐसे नाम से दोस्तों बुलाने से अगर कई बार आपका जगड़ा हो गया तो मैं आपको एक एड़ाइस देना चाहूंगा कि ऐसे नामों से शुरुवात कीजिए, ऐसे नामों का बार बार उपियों कीजिए अपने बातचीत में, दोस्तों कई जगले ऐसे नामों से ही सुलज जाते हैं, क्योंकि सामने वाले को एक अलग फिलिंग आती है, अब बार बार बोलते हैं तो उस पर ध्यान जाता है, छटे अगर आपका boyfriend सोधी जैसा है या नहीं कि प्यार में पागल है हर बार romantic बाते करता है तो आप उसको मजनू नाम से बुला सकते हैं क्योंकि दोस्तों यह नाम आप सब जानते ही है मजनू कहने से क्या होता है पांचवे नंबर पर है माई किंग दोस्तों मेरा राजा दोस्तों यह नाम में ही आपको एक अलग feeling आ जाती है तो ऐसा नाम boyfriend को कहने से वो boyfriend कैसा भी हो उसे राजा वाली feeling आती है और उससे लगता है कि वो खुद राजा है और आप उसकी राज कुवारी है दोस्तों ऐसा नाम बोलने से एक special feeling आती है चौते नंबर पर मैंने रखा है माई ही hero दोस्तों hero मतलब कि आपने ऐसा कुछ कह दिया कि सामने वाले को लगता है कि मैं Bollywood या तो फिर Hollywood से आता हूँ या तो फिर मेरी style कुछ अलग है जिसे hero वाली feeling आती है दोस्तों यह नाम सुनते ही खुद को अच्छा लगता है एक अच्छी feeling आती है ऐसा लगता है कि सामने वाले ने मेरी कदर की क्योंकि मेरी style मेरे पहनने के डंग मेरे बोलने के चलने के डंग hero जैसे इसलिए उन्होंने बोला कि my hero तीसरे नमबर पर मैंने जो रखा है वो थोड़ा romantic है थोड़ा अलग है hot chocolate दोस्तों hot chocolate यह नाम आपको कहीं नहीं मिलेगा यह मैंने बहुत ही ढूंड कर और कुछ बना कर ऐसे नाम दिये है दोस्तों hot chocolate का मतलब है hot का तो आपको मतलब पता है chocolate का भी पता है दोस्तों यह न नजर से आपको देखता है यह नाम थोड़ा चॉकलेट ही हो सकता है और थोड़ा romantic भी तो यह नाम को आप अपने संबंद को अलग लेवल पर ले जाए उसके बाद ही इस्तेमाल करिया क्योंकि यह दोस्तों थोड़ा अलग किसम का नाम है दूसरे नंबर पर मैंने रखा है दूसरे प्लेट कहने से भी एक cool feeling आती है उसे लगता है कि मैं college में घूम रहा हूं और मेरे आसपास काई गोपिया गूम रही है प्लेट का मतलब ही है दूसरे लजकियों में favorite होना दूसरे लगता है कि मैं एकदम dicing हूं एकदम cool हूं तो दूसरे सामने वाले को आप special और different फिलिंग करवाना चाहते हैं तो प्लेबॉय क्यूट नेम या तो फिर निक नेम का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो नंबर वन पर मैंने जो रखा है और मेरा फैवरिक भी है सुपर स्टार दोस्तो ये नाम ही स्पेशल है ये एक खुद में स्पेशल फिलिंग करवाता है सुपर स्टार सुपर स्टार का मतलब यह है कि आप कई स्टार में एक सूपर हो एक उपर हो क्योंकि दोस्तो सुपर स्टार आप किसे गएंगे वो पूरी तरह सक्सेस है पूरी भी सूपर स्टार कहते हैं तो दोस्तों ये नाम से बुलाने से सामने वाले को ऐसा ही लगता है कि मैं सक्सेस हो गया हूँ या तो फिर मुझे मैं कुछ ऐसी स्पेशल खुबी है जो उनको दिखती है इसलिए मुझे सूपर स्टार कहते हैं तो दोस्तों ये थे दस ऐसे निकन चलिए दोस्तो वीडयो के एंडिंग में एप्रेसियेटिंग कॉमेंट्स पिक कर लेते हैं दोस्तो मैंने एक वीड़े जाला था प्यार में यहे कदा किसी गोभी पागल बना सकती है उसमें लक्षमी ने नाईस करके और अजय ने नाइस वीडियो करके कॉमेंट्स किये दोनों को बहुत बहुत धन्यवाद तो मेरे प्यारे फ्रेंड दोस्तो वीडियो को देख रहे सारे बॉइफ्रेंड गर्फ्रेंड रांजा मजनू लेला कोई भी हो तो मेरे ट प्रांड था वीडी वीडियो को सारे वेटी का झाल झाल